नमस्कार, NEWS AAJ में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ राजकुमारी ठाकुर। भोपाल के तीन दिवसीय दौरे के आखिरी दिन बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह आदिवासी परिवार के घर खाना खाने पहुँचे। शाह के साथ प्रदेषाध्यक्ष नंदकुमार सिंह चौहान, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान सहित कई बड़े नेता मौजूद रहे, जिन्होंने मालवा क्षेत्र के पारंपरिक व्यंजनों का स्वाद लिया। राजनीतिक विशेषज्ञों का मानना है कि दलित या आदिवासी के यहाँ खाना खाना वोट बैंक की परंपरा को आगे बढ़ाना है, जबकि पार्टी नेताओं का तर्क है कि इस तरह संदेश दिया जा रहा है कि पार्टी के सामान्य कार्यकर्ता को भी बड़े से बड़ा नेता साथ लेकर चलता है। मध्य प्रदेश में प्रवास के तीसरे और अंतिम दिन भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह कमल सिंह उइके नाम के आदिवासी कार्यकर्ता के घर खाना खाने पहुँचे। शाह के साथ प्रदेषाध्यक्ष नंद कुमार, मुख्यमंत्री शिवराज, प्रदेश प्रभारी सहस्त्रबुद्धे, राष्ट्रीय महासचिव अनिल जैन ने मालवा के पारंपरिक पकवानों का स्वाद चखा। आदिवासी कमल सिंह उइके ने परिवार के साथ पार्टी नेताओं के लिए बड़े चाव से दाल बाटी, चूरमा, बैगन का भरता, कड़ी चावल और मीठे में सीरा बनाया।
उन्होंने अपना परंपरागत जो भोजन वो बनाया, बाटी बनाई है, दाल बनाई है, कढ़ी बनाई है, चावल है, सीरा जो मीठा उनका रहता है वो बनाया है।
तो कैसा था भोजन?
बड़ा स्वादिष्ट भोजन है। हम लोग मतलब हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी हैं, मुख्यमंत्री जी हैं, प्रदेश के अध्यक्ष जी हैं, आदरणीय हमारे प्रदेश के प्रभारी विनय सहस्त्रबुद्धे जी हैं और राष्ट्रीय महासचिव जो साथ में आए हैं अनिल जैन जी हैं।
राजनीतिक विशेषज्ञों का मानना है कि दलित या आदिवासी के यहाँ खाना खाना परंपरा सी बन गई है। चुनावी दंगल जीतने के लिए राजनीति में ऐसे हथकंडे अपनाते हुए वोट बैंक और जनाधार जुटाने का प्रयास करना आम बात हो चली है। वहीं पार्टी नेताओं के मुताबिक सामान्य कार्यकर्ता के यहाँ खाना खाकर ये संदेश देने का प्रयास किया जाता है कि बड़े से बड़े नेता भी उन्हें साथ लेकर चलते हैं।
तैयारी क्या खाना खाने के जैसा पता चला कि भाई साहब आ रहे हैं तो हम जैसा गरीब लोग हैं जो अपन खाते हैं घर में वैसा ही मतलब जो बना रहे हैं अपन दाल बाटी।
गौरतलब है कि पार्टी अध्यक्ष अमित शाह के दौरे की शुरुआत से ही उनके किसी आदिवासी या दलित के घर भोजन करने की अटकलें लगाई जा रही थी। वहीं शाह ने दौरे के आखिरी दिन अटकलों को दरकिनार करते हुए सेवनिया गोड़ गाँव में आदिवासी कार्यकर्ता के यहाँ खाना खाया। शाह के गाँव पहुँचने के मद्देनजर बस्ती में भारी पुलिस बल को तैनात किया गया था और सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए थे। भोपाल से ब्यूरो रिपोर्ट, NEWS AAJ। और इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए NEWS AAJ।